सुसू का जीब खंभे से लिपट जाता है। सुसू बैचारी चाकू से जीब को छुडाने का बहुत प्रयास करती है। लेकिन जीब नहीं छुटता है। तब तक सुसू गुसे में आकर पुलहारी से जीब पर बजा देती है। इससे जीब के दो टुकडे हो जाते है। इध भागता जाता है